हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? मैं हूं Jyotsna. आज मैं लेकर आई हूं vegetable egg omelette. Omelette तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन अगर आप omelette के अंदर ही सब्जियों को मिला दें तो इसका टेस्ट और ज़्यादा दुगना हो जाता है और ये बहुत हेल्दी भी बन जाता है। मैंने इसका फ्यूज़न क्रिएट किया है, सब्जियों के साथ मिला के मैंने omelette बनाया है। उम्मीद करूँगी कि ये बहुत आपको पसंद आएगा। चलिए आगे चलते हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब का लाल बटन ज़रूर दबाएं, ये पूरी तरीके से फ्री है, और बेल आइकन भी, ताकि आपको न्यू इन्फॉर्मेशन मिल सके। रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कटी हुई प्याज, कटे हुए टमाटर, कटे हुए शिमला मिर्च और पीली वाली गाजर ली है। इसके अलावा मैंने यहाँ पर दो अंडे लिए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन दोनों ही अंडे को हम एक बाउल के अंदर तोड़ लेंगे। आपको एक बड़ा बाउल लेना है क्योंकि हमें अंडे को फ्लफ़ी करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैंने कुछ मसाले लिए हैं। यहाँ मैंने एक चौथाई भाग काली मिर्च पाउडर लिया है। इसके अलावा मैंने एक चौथाई से ज़्यादा भाग मैंने नमक लिया है। नमक अपने स्वाद अनुसार भी ले सकते हैं आप। एक चौथाई भाग मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स का यूज़ किया है। एक फोर्क की हेल्प से मैंने इसे अच्छे से मिलाया है। दो से तीन मिनट के लिए हमें इसे लगातार चलाना है जब तक ये फ्लफ़ी ना हो जाए, या जिसे झागदार भी कह सकते हैं। आप चाहे तो विस्कर का भी यूज़ कर सकते हैं और विस्कर से भी इसे अच्छा सा फ्लफ़ी कर सकते हैं। ये देखिए, इसे लगातार चलाते रहिए, ये झागदार हो चुका है। चलिए आगे चलते हैं। अब मैंने यहाँ पर ये कटी हुई सब्जियाँ डाल दी है इसके अंदर, जिसमें प्याज, शिमला मिर्च, पीली वाली गाजर और टमाटर शामिल है। आप चाहे तो इसमें और सब्जियों का भी यूज़ कर सकते हैं। चम्मच की हेल्प से बड़े अच्छे से मिलाएंगे। चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं। यहाँ मैंने दो चम्मच देसी घी लिया है। आप किसी भी तरीके के कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं जो आप अपने खाने में लेते हैं। घी हमारा गर्म हो चुका है। चलिए गैस का फ्लेम आप लो ही रखिएगा। और मैंने यहाँ पे ये सारा बैटर डाल दिया है अंडे का। कम गैस पे हमें इसे अच्छे से पकाना है, नहीं तो ये नीचे से कच्चा रह जाएगा। कम से कम पाँच मिनट के लिए हम इसे कम गैस पे पकाएंगे और थोड़ी देर के लिए हम इसे ढक कर रखेंगे ताकि हमारा अच्छे से पक जाए। चलिए पाँच मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। वाह, ये देखिए हमारा ये अंडा कितने अच्छे से तैयार हो गया है। ये omelette पूरी तरह से तैयार है। आप देख सकते हैं नीचे से ये कुरकुरा भी हो चुका है, ऊपर से ये थोड़ा सा हार्ड हो चुका है। इसको हम समझ सकते हैं कि तैयार है। अब हम इसे पलट लेते हैं। आप एक करछी लीजिए, करछी की हेल्प से इसे ध्यान से पलट दीजिए, नहीं तो इसके टूटने का भी डर रहेगा। ये देखिए, ये नीचे से कितना कुरकुरा हो चुका है, आप देख सकते हैं पूरी तरह से तैयार है। यहाँ भी हमें दो मिनट के लिए पकाना है। ये देखिए मैंने इसे पलट लिया है, कितना टेस्टी बना है आप देख सकते हैं। और सब्जियों के साथ मिला के ये और भी ज़्यादा हेल्दी हो गया है। ये एक healthy breakfast है, आप इजीली इसे बना सकते हैं। घर में रखे हुए सामान से ही मैंने इसे तैयार किया है। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और शेयर और कमेंट ज़रूर करें। मैं इसी तरीके से इजी रेसिपी पोस्ट करती रहूँगी। सब्सक्राइब का लाल बटन ज़रूर दबाइए, पूरी तरह से फ्री है। Cook with Jyotsna sagar में आपका स्वागत है। Thanks for watching.